हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल इजी एल्थ टिप्स पे दोस्तो इस वीडियो में हम आपको डेंगू बुखार से बचने के लिए एक जबरदस्त रामबान अयरुवेदिक नुस्ता बताएंगे जिसे आप आसानी से घर पर ही तयार कर सकते हैं और खुद को वह अपने आसपास किसी को भी इस जानलेवा बुखार से बचा सकते हैं देखे दोस्तो डेंगू बुखार में सरीर में प्लेटलेट्स कम होने लगती है और खुन की भी कमी होने लगती है यह बिमारी ऐसी है जिससे हर साल हजारों लाखों लोग अपनी जान गवा देते हैं दोस्तों डेंगू जो है वो एडीज नामक मच्छर के काटने से होता है और दोस्तों डेंगू जानलेवा इसलिए होता है क्योंकि इसमें बुखार कंट्रोल नहीं होता और मरीज को सरीर में जो प्लेट लेट्स होती है वो लगातार घटने लगती हैं जिससे आखिर में जागर अगर सही समय पर सही उप्चार ना मिले तो मरीज की मोथ भी हो जाती है तो दोस्तों हम बिल्कुन भी नहीं चाहते हैं कि आपको किसी को भी कभी भी डेंगू बुकारिय जान लेवा बिमारी हो बड़ अगर आपको हो गई है तो ये नुस्का आप चरूर आजमा ये नुस्का आपको इसमें बहुत ज़्यादा हैल्प करेगा तो दोस्तों इस नुस्के में आपको सबसे पहले क्या लेना है एक एलोविरा लेना है और साथ में गेहों का जुआरा जिसको वीड क्रास कहते हैं गिलोए तथा पपीते के पत्ते इन सभी को बराबर मातरा में लेकर और फिर उसको जूसर मसींज होती है जिसमें आप जूस निकालते हैं उसमें डालका बार एक पीस कर उसका जूस बना ले और फिर आपको ये जूस दिन में दो बार जिसे डेंगउ पुकार हो गया है उसको देना होता है सुभे और सामगे टाइम दोस्तो इसको पिलाने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो जो मरीज है उसको जो डेंगउ बुखा रहा है वो बहुत ही हलती से ठीक होने लागता है दोस्तों ये नुस्का एक चमतकाई ढंग से मरीज को डेंगो में फायदा देता है तो दोस्तों एक बार इस नुस्के को जरू ट्राइ करें और इससे आपको पोचादा जबर्दस तलाब मिलेगा तो दोस्तों उमीद करते हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों पाई शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके पहला आगेन भी उनकर दें ताकि जब भी मैं को न्यूव इड़ा डालू तो आपको नोटिफिकेशन ने मिलें सबसे बहलतों बने रही हमार सा सुस्तरी एंस्तरी टेक केर बाई बाई